अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज की इस वीडियो में में हम आपको सिखाएंगे कि किसी भी चैनल का, किसी भी ब्रांड का लोगो कैसे क्रिएट किया जाता है, वो भी सिर्फ पाँच मिनट में। ठीक है, ये टी फॉर टेक का जो लोगो है ये मैंने क्रिएट किया है, इसी वीडियो हम आपको बताएंगे। लेकिन उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो इसको लाजमी सब्सक्राइब कर दीजिए और इस वीडियो को लाइक कीजिए। अब चलते हैं हमारी आज की वीडियो की तरफ। हम जिस उस पर क्रिएट करेंगे लोगो अपना, उसका नाम है Canva, C A N V A, Canva. हम उस पर अपना लोगो क्रिएट करेंगे। लोड हो रहा है ये, तो हम Canva में आ गए हैं। आप नीचे देख सकते हैं कि इसमें poster, your story, logo third number पे है, हम उसको क्लिक करेंगे। यहाँ पे नीचे बहुत सारे रेडीमेड जो लोगो होते हैं जिसमें आपको सिर्फ अपना नेम चेंज करना होता है, उसको भी आप सेलेक्ट कर सकते हैं। लेकिन मैं इसमें से कोई भी थीम्स को सेलेक्ट नहीं करूँगी, तो क्रिएट ब्लैंक कर देती हूँ मैं। यानी इसका मतलब ये है कि हम अपना जो लोगो के लिए थीम सेलेक्ट करेंगे वो बाद में सेलेक्ट करेंगे, पहले नहीं। यहाँ पे भी बहुत सारे ऑप्शंस आपको दिए जाते हैं लोगों के लिए, जिसमें से आप चूज़ कर सकते हैं। इसमें एलिमेंट्स हैं जिसमें सर्कल आ जाता है, graphics, photos, videos, lines and shapes जो आप अपने लोगों में ऐड कर सकते हैं। फिर उसके बाद अपलोड्स, यानी आप वीडियो अपलोड भी कर सकते हैं, कोई भी पिक्चर अपलोड भी कर सकते हैं जो आपको ऐड करना है अपने लोगों में। टेक्स्ट, हेडिंग्स डाल सकते हैं, सब हेडिंग और ग्लो वाला जो टेक्स्ट होता है वो फ़ॉन्ट भी इस्तेमाल कर सकते हैं। या फिर हम सर्च भी कर सकते हैं किसी भी आ, मतलब उसका चाहिए तो हम उसको लिख सकते हैं। हमें टैग के लिए चाहिए तो हम लिखेंगे टेक्नोलॉजीज़ लोगो। यहाँ पे आपको बहुत सारे ऑप्शंस फिर ऐसे आ जाएंगे जिसमें से आप जो चाहें सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर आप इसको स्क्रॉल डाउन करेंगे तो आपको और भी बहुत सारे लोगोज़ मिल जाएंगे उससे रिलेटेड। और स्क्रॉल डाउन करेंगे तो जितने सारे हैं वो आपको और मिलते जाएंगे, बहुत सारे होते हैं इसमें। आपको जो पसंद है आप वो सेलेक्ट कर सकते हैं और जिस तरह चाहे उसको एडिट कर सकते हैं। ठीक है, मुझे क्या लेना है ये मुझे देखना है। दोबारा आते हैं नीचे। ठीक है, ये नहीं चाहिए, नहीं ये भी नहीं, आई थिंक ये वाला बेस्ट रहेगा तो मैं उसको सेलेक्ट कर देती हूँ। तो ठीक है, मैंने इसको सेलेक्ट कर दिया है। अब इसको एडिटिंग करेंगे हम।
तो ऐसे हमारे पास आएगा जब आप सेलेक्ट करेंगे थीम, ठीक है, कंबाइन है। पहले तो इसको हम अनग्रुप करेंगे, यानी इनको अलग-अलग करेंगे, फिर उसके बाद एडिटिंग करेंगे। एडिट पे जाएंगे, इस टेक्स्ट को मिटाकर मैं टी फॉर Tech लिख देती हूँ। आपके चैनल का, आपके ब्रांड का जो भी नाम है आप वो लिख सकते हैं। ठीक है, मैं टी फॉर Tech लिख देती हूँ, मेरे चैनल का नाम यही है। नेम लिखने के बाद आप फ़ॉन्ट साइज़ को चेंज भी कर सकते हैं, गैप भी दे सकते हैं इनके बीच में, जैसा आपको चाहे आप इसको वैसे रख सकते हैं। अब हम फ़ॉन्ट में जाएंगे और फ़ॉन्ट, डिफरेंट डिफरेंट फ़ॉन्ट्स हमारे पास अवेलेबल होते हैं, हम उनको ऑन करेंगे और देखेंगे कि हमारा टेक्स्ट किस में अच्छा लग रहा है, हम उसको सेलेक्ट करेंगे। आप भी एक एक करके सारे फ़ॉन्ट्स चेक कर सकते हैं, जो आपको बेस्ट लगे आप वही यूज़ कीजिए। मैंने आपको समझाने के लिए एक फ़ॉन्ट ऐसे ही सेलेक्ट कर दिया है। इसमें से आप फॉर्मेट भी चेंज कर सकते हैं, अंडरलाइन, इटैलिक वगैरह। अब हम जाएंगे स्पेसिंग में, यानी लेटर्स के बीच में स्पेसिंग कितनी रखनी है वो भी आप तय कर सकते हैं। मैंने इतनी ही रखनी है बस। स्ट्रोक में आते हैं, इफ़ेक्ट्स, इस टेक्स्ट में आप इफ़ेक्ट्स भी ऐड कर सकते हैं। कौन सा इफ़ेक्ट इस टेक्स्ट पे बेस्ट लगेगा वो आपको डिसाइड करके लगाना है, अपनी मर्ज़ी से कर सकते हैं आप। फ़ॉन्ट साइज़ और इफ़ेक्ट्स के बाद आप, अब आपका लोगो तैयार हो गया है। हम इसको एडजस्ट करेंगे, यानी आपको इसको किस तरह रखना है वो देखेंगे। किसी भी तरीके से आप इसको एडजस्ट कर सकते हैं, लेफ़्ट में, राइट में। मैं इसको सेंटर में रखूँगी। कलर भी चेंज कर सकते हैं आप इसका, लेकिन मैं अभी आपको समझाने के लिए यही कलर रख देती हूँ, मुझे ये कलर पसंद है वैसे भी। तो अब हम डाउनलोड करेंगे। फ़ाइल टाइप आप सेलेक्ट कर सकते हैं, मुझे वीडियो में नहीं चाहिए, मुझे इमेज में चाहिए तो मैं इमेज ही रखूँगी। अगर आपको वीडियो में चाहिए तो आप एनिमेशंस भी ऐड कर सकते हैं। डाउनलोडिंग स्टार्ट हो चुका है और नीचे हमारे पास डाउनलोडिंग फ़ाइल लिखा आ रहा है टी फॉर Tech। आपको मेरी ये वीडियो कैसी लगी कमेंट में हमें ज़रूर बताइए। जज़ाकल्लाह खैर।